आज जौला मुखी पुलिस ने ड्यासपी चंदरपाल सिंग के नितृत में स्कूल कॉलिज के युवाओं के साथ मिलकर शहर में जागरुकता रैली का आयोजन किया रैली में जौला मुखी के एनसेस स्वे सेवक स्काउट एंड गाइड जौला मुखी कॉल छातर युवाओं बसमस्त पुलिस टाफ मुझूद रहा नशा मुख्त समाच के लिए जन जागरुकता रैली का आयोजन जौला मुखी पुलिस टेशन से बहुन तक्या गया इस रैली में युवाओं ने समाच को नशे से दूर रहने के लिए पोश्टर दोरा संदेश दिये वा एक्स्वर में नशे से समाच को मुक्त करने के लिए स्लोगन वर नारे बाज़े भी जौला मुखी उप मंडल जीएसपी चनरपाल सिंग ने जनकारी देते हुए बताया कि विशेश अभियान के तहत नशे के विरुद जन जागरुक रैली का आयोचन किया जा रहा है और शेहर गली महले में जाकर लोगों को नशे के विरुद जागरुक करने के साथ ही नशा करने वा बेचने वालों के संबंद में जानकारी देने की अपिल की जा रही है उजवली माचल के लिए जौला मुखी से पंकर शर्मा की रिपोल आज हमने नशामुक्ती के उपर एक रैली निकाली है यह का हमारा स्पेशल केंपेन चला था आईजी नौर्दन रेंज के तरफ से यह हमने और्गेनाईज किया है तो उन्होंने एक विशेश अभियान चलाया है प्यारा फर्वरी से लेके 25 फर्वरी तक इसके लिए समय दिया हुआ था और आज करीब 60-70 कॉलेज के बच्चों को लेके हमने पूरे जौला मुखी जो हमारा मेन मार्केट थी उसमें यह रैली निकाली यसी लिए निकाली कि हमारा जो शेत्र है वो नशा मुख्त हो और जो नशे के सौधागर है उनको सचेत भी किया कि यह जो युवशक्ती है यह हमारे साथ है अगर आप इनकी तरफ इनको नशा बेचने की कोशिश करेंगे तो यह आप पुलिस के साथ हैं और यह पुलिस का सहयो करेंगे इसमें अभी हमारा मकसित यही है कि उवशक्ती ही इसका target होती है इनके नशक्ष सुदागरों का, ताकि इनको aware किया जा सके और ये ज्यादा से ज्यादा पुलिस का सेहोग कर सके, और इनको किसी तरह का कल गर्षा का जो ढर का अग्माग होता है समाज में, जो भी खतम हो सके, अभी हम इसको आगे बढ़ा रहे हैं ये हमारा अभ्यान जो होगा ये केबल 25 फरवरी तक ही नहीं रहेगा अभी हमने इसमें हर पंचायत को भी कबर करना है दीरे दीरे और अभी हमें लोगों का सेहोग भी मिल रहा है युवशक्ति का सेहोग भी मिल रहा है और काफी लोगों को अभी हमने टर्गेट किया हुआ है जो नशे का काम कर रहे थे और उनको हम पकड़ भी रहे थे